नमस्कार, आप सबका स्वागत है इस वीडियो में। बच्चों, आज की वीडियो हम डिस्कस करेंगे क्लास सिक्स की हिंदी की वर्कशीट वर्कशीट नंबर ट्वेंटी थ्री। जैसा कि आप सब जानते हैं, हम लोग पढ़ रहे थे ऐसे ऐसे एकांकी, जो कि इसका भाग तीन है। भाग दो की वीडियो नहीं बन पाई थी, भाग एक हमने स्टार्ट किया था, अब है भाग तीन। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बच्चों। जो भाग दो था उसमें आप लोग पढ़ चुके थे कि जो मोहन है वो अपने पिताजी के साथ दफ्तर जाने के लिए बहुत एक्साइटेड था, बहुत कूद रहा था। तो बस अड्डे पर आकर वो बहुत वो वह बोला पिताजी को कि मेरे पेट में कुछ ऐसे ऐसे हो रहा है। तो जिसके कारण उसकी माँ भी चिंतित हो गई और उस वजह से, क्योंकि उनको समझ ही नहीं आ रहा था कि उनके बेटे के पेट में क्या हो रहा है। उसने जस्ट बोला कि मैं मम्मी ऐसे ऐसे हो रहा है, पापा ऐसे ऐसे हो रहा है। तो उनको लगा कि गैस का दर्द हो, किसी चीज़ का हो, तो उन्होंने हींग, चूरन और पेपरमिंट जो भी चीज़ पॉसिबल थी उसको सब दिया। अब आगे देखते हैं। और उसके बाद वो उन्होंने चिंता में उन सब दे चुकी थी और तभी फ़ोन की घंटी बजती है। तो पिताजी ने कहा चार तीन तीन दो है। उन्होंने वेद को, डॉक्टर को फ़ोन किया और पूछा क्या यही नंबर है? तो उन्होंने हाँ हाँ मैं बोल रहा हूँ। तो उन्होंने डॉक्टर से पूछा कि मेरा जो बेटा है मोहन, उसके पेट में दर्द है। तो डॉक्टर साहब ने कहा क्या उसके चेहरे का रंग बदला? तो उन्होंने बोला नहीं। और तो उन्होंने पूछा कि हुआ क्या? उसने बोला कि जो मोहन है मेरा बेटा, वो बस बोल रहा है कि पापा कुछ ऐसे ऐसे हो रहा है पेट में। अब ऐसे ऐसे एग्जैक्टली क्या हो रहा है उनको कुछ समझ ही नहीं आ रहा था। तो वो बस ये बोल रहे कि बस जी मेरा बेटा ही बोले जा रहा है ऐसे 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 ऐसे। उसका जो चेहरा है वो भी सफ़ेद हो रहा है, वो नाश्ता फिरता जा रहा है और कहीं ऐसे भी नहीं कि दस्त की प्रॉब्लम भी नहीं है, ना ही कुछ वॉशरूम की प्रॉब्लम हो रही है, और जो रंग है रंग भी उसका ज़्यादा पीला नहीं पड़ा है। तो उन्होंने बोला कि आप एक बार आके देख लो तो अच्छा होगा। तो ऐसे ही फिर जो पड़ोस के लाला दीनानाथ हैं वो मोहन के घर पे आते हैं और मोहन को देखते हुए देखते हैं। वो कहते हैं मोहन, वो जो मोहन है वो कहता है, मोहन को उल्टी आ जाती है, वो नीचे उतर के झुकता है, माँ सर पकड़ती है उसका। मोहन तीन चार बार कहता है ओ ओ ऐसे ऐसे करता है, वो थूकता है, फिर वो लेट जाता है। तो उनकी माँ बोलती है मोहन की, क्या हो गया, दोपहर को तो बहुत सही था, भला चंगा था, कुछ समझ ही नहीं आ रहा कि इसको दिक्कत क्या हुई है, कैसे पड़ा, तब से कह रहा है बस ऐसे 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 हो रहा है, और हर वक्त घर को सर पे उठाए रखता था। तो दीनानाथ जी कहते हैं अजी घर क्या पड़ोस को भी गुलजार किए रखता, मतलब वो कहते हैं कि आपके घर के साथ साथ ये पड़ोसियों में भी, पड़ोसियों के बहुत तंग करता था, इसे छेड़ उसे पछाड़, इसके मुक्का उसको थप्पड़, तो ये सब वो करता ही रहता था, मोहल्ले की शान है आपका बेटा। तो पिताजी बोलते हैं इसके, हाँ बहुत नटखट है। माँ बोलती है अब तो बेचारा ऐसे थक गया है जैसे पता नहीं क्या हो गया, मुझे तो डर है कि कल ये स्कूल जाएगा कि नहीं जा पाएगा। तो दीनानाथ जी कहते हैं जी हाँ कुछ बड़ी तकलीफ़ है तभी तो पड़ा, वरना ऐसे थोड़ा ना वरना स्कूल चला ही जाता ही है। मामूली तकलीफ़ होती तो यह कुछ समझता नहीं, पर कोई डर नहीं, मैं वैद्य जी को बोल के आऊँ, वैद्य जी जल्दी आएंगे और इसका इलाज कर देंगे।
मोहन फिर से कहता है, आ, दर्द हो रहा है। माँ घबरा कर बोलती है, क्या हुआ बेटा, क्या हुआ? मोहन बड़े ज़ोर से फिर से वही कहता है कि ऐसे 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 ऐसे। वो पेट दबाता रहा और कहता रहा कि ऐसे ऐसे कुछ हो रहा है। तो ये था आज का संवाद, जिसमें हमने देखा कि जो उसके पिताजी हैं वो डॉक्टर से फ़ोन पे बात करते हैं, उसका केस डिस्कस करते हैं और उसके माँ और उनके पड़ोसी के बीच की आपस की बात। अब है बच्चों, आगे जो प्रश्न दिए गए हैं उसको हम पढ़ेंगे और समझेंगे। पहला प्रश्न है, मोहन के ऐसे ऐसे कहने पर माँ क्यों घबरा रही थी? तो बच्चों, मोहन के ऐसे ऐसे कहने पे माँ इसलिए घबरा रही थी क्योंकि उसकी बीमारी का कारण समझ नहीं आ रहा था कि मोहन को क्या तकलीफ़ है। मोहन को पेट में जो दर्द हो रहा है वो क्यों हो रहा है, इस वजह से उसकी माँ बहुत ज़्यादा चिंतित थी। इस वजह से कि मोहन की तकलीफ़ समझ नहीं आ रही थी और उसको बहुत तेज़ से पेट में दर्द हो रहा था। दर्द भी नहीं कह सकते, कुछ हो रहा था, उसको वॉमिट हो रही थी, तो इस वजह से उसकी माँ बहुत घबराई हुई थी। दूसरा प्रश्न है बच्चों, संकट के समय कौन-कौन से फ़ोन नंबर याद रखे जाने चाहिए? तो बच्चों, संकट के समय हमें मेन सबसे पहले है हंड्रेड, किसका नंबर है? पुलिस। पुलिस स्टेशन का नंबर याद होना चाहिए एक सौ एक, एक सौ दो। एंबुलेंस, फायर ब्रिगेड और पुलिस स्टेशन, ये तीनों नंबर हमें याद होने चाहिए क्योंकि कोई भी आपदा होती है तो इन तीनों से रिलेटेड ही होती है। तो हॉस्पिटल जाना पड़ सकता है या फिर घर पे आग लग सकती है या फिर किसी से मारपीट हो, कुछ केस हो तो पुलिस की ज़रूरत पड़ सकती है। और बच्चों, अब तीसरा प्रश्न है, कार्यपत्र के पहले संवाद में पिताजी और डॉक्टर की फ़ोन पे बातचीत हुई है, तो उस विषय को संवाद के बातचीत में रुकिए। तो बच्चों, हम आप बता देते हैं उनके बीच में क्या संवाद हुआ है। पिताजी कहते हैं कि यह है, ये है, तो फिर डॉक्टर, डॉक्टर कहेंगे जी जी हाँ बोल रहा हूँ, कौन? ये है डॉक्टर। फिर मोहन के पिताजी, डॉक्टर साहब, तो फिर डॉक्टर साहब ने अब उनसे पूछा कि उन्होंने जो मोहन के पिताजी हैं उन्होंने कहा डॉक्टर साहब जी हाँ मोहन के पेट में दर्द है। ये डॉक ये उसका डायलॉग है। अब उसके बाद है कि जो डॉक्टर है वो क्या कहते हैं, डॉक्टर ने सबसे पहले पूछा क्या मोहन ने सुबह से कुछ खाया? तो पिताजी ने बोला नहीं, खाया तो कुछ भी नहीं, बस यही कह रहा है कि ऐसे ऐसे हो रहा है। और तो फिर डॉक्टर ने पूछा क्या उसको कहीं पे चोट लगी, वो गिरा? उन्होंने बोला नहीं, गिरा भी नहीं, ऐसे ऐसे होता है। तो डॉक्टर ने पूछा कि वो क्या कह रहा है, क्या तकलीफ़ है? तो उन्होंने कहा कि बस जी ऐसे ऐसे होता है, ऐसे ऐसे, ये ऐसे ऐसे ही बोला रहा। तो फिर डॉक्टर ने पूछा क्या उसके चेहरे का रंग बदला, सफ़ेद हुआ? तो उन्होंने बोला चेहरा एकदम सफ़ेद हो रहा है। उन्होंने बोला कि फिर उन्होंने पूछा क्या उसको लूज़ मोशन या पेशाब में कुछ प्रॉब्लम है, उसके कलर में कोई चेंज है? तो फिर मोहन के पिताजी ने कहा कि दस्त तो नहीं आया और पेशाब भी नहीं आया था, उसका रंग तो नहीं देखा।
फिर ये आपकी जो हमने बताई, ये है डॉक्टर और मोहन के पिताजी के बीच का संवाद जो हमने अभी देखा। तो बच्चों यही था आज की वर्कशीट। आशा करती हूँ वर्कशीट आपको समझ आ गई होगी, आंसर्स आपको समझ आ गए होंगे, आप लिख सकते हैं। Thank you so much for watching this video. Thank you.